नमस्कार दोस्तों, मैं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, पिछले कुछ वीडियोस में मैंने आप लोगों को कैसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया जाता है, कैसे ट्रेंड चैनल बनाया जाता है, कैसे ट्रेंड लाइन को रिवर्स या काउंटर ट्रेंड में यूज किया जाता है, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया। आज मैं यही जो हम लोगों ने सीखा इसको आज मैं प्रैक्टिस में डालना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि तरह-तरह के चार्ट्स हम लोग आज यूज करें और उसके साथ-साथ हम लोग trend line, trend channels, support, resistance जो भी हम लोगों ने सीखा पिछले कुछ वीडियोस में वो सबका इस्तेमाल करें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कुछ बढ़िया चार्ट्स जहां पे हम लोग ट्रेंड चैनल या आप लोग बोल सकते हैं ट्रेंड लाइन का बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। ये रहा, मिल गया मुझे सबसे पहला शिकार, यूरो कैनेडियन डॉलर। ठीक है, यूरो कैनेडियन डॉलर में सबसे पहले जो करना है ट्रेंड लाइन ले लेना है यहाँ पे। ठीक है, इसको थोड़ा प्रोलॉन्ग कर देंगे और यहां से इसको भी हम लोग बढ़ा सकते हैं, या तो अगर हम लोग ऐसे लेंगे तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पे पेनिट्रेट हो रहा है बहुत ज्यादा, तो इस पॉइंट पे हम लोग अगर लेंगे तो बहुत बेहतर रहेगा। और यहाँ पे मैं सबसे पहले जो करने वाला हूं, सबसे पहला ट्रेड मैंने ले लिया है। यहाँ पे, यहाँ पे मैं resistance पकड़ के ट्रेड लिया हूं। ठीक है, यहाँ पे मैं resistance पकड़ के ट्रेड लिया हूं और दो मिनट का ट्रेड है, वन हंड्रेड डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट है। इसके बाद यहाँ पे जो करना है हम लोगों को देखना है कि यहाँ पे चैनल create हो सकता है या नहीं। ठीक है, चैनल अगर create करना भी है तो भी हम लोगों को ये नहीं, यहाँ पे चैनल create नहीं हो सकता। यूरो कैनेडियन डॉलर पे हम लोगों ने दो मिनट पे वन हंड्रेड डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है और अभी देखेंगे कि यहाँ पे क्या होता है। यह काउंटर ट्रेंड एक ट्रेंड है या हम लोग के साथ मतलब resistance को पकड़ के चार्ट नीचे जाएगा, ये हम लोगों को बहुत अच्छे से देखना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि चार्ट जो है, चार्ट इस लेवल के बाद थोड़ा बहुत करेक्शन के साथ साथ चार्ट यहाँ पे आगे ही बढ़ा है। ठीक है, ये गलती हो गया मुझसे, ओके। तो देखेंगे, वेट करेंगे दो मिनट का, उसके बाद अभी चले जाते हैं दूसरे कोई चार्ट पे, यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे जाते हैं। यूरो न्यूजीलैंड डॉलर पे हम लोग यहाँ पे create कर सकते हैं ट्रेंड चैनल मेरे हिसाब से। ये रहा, एक पेनिट्रेट हुआ है तो उसमें कुछ प्रॉब्लम मेरे हिसाब से नहीं है। ठीक है, अभी जो करना है यहाँ से हम लोग चैनल ड्रॉ कर सकते हैं। वन सेकेंड, ये रहा ट्रेंड चैनल यहाँ पे create हो चुका है। दो पॉइंट हम लोगों को मिला है। ठीक है, सबसे अच्छा दो पॉइंट हम लोगों को यहाँ पे मिला है। अभी देखेंगे कि यहाँ पे क्या होता है। यहाँ पे ट्रेंड चैनल में हम लोग support एंड resistance दोनों जगह से ट्रेड ओपन कर सकते हैं, दोनों टच पॉइंट से हम लोग ट्रेड ओपन कर सकते हैं, ये आप लोगों को पता है। अभी देख लेंगे इसका रिजल्ट हम लोगों को क्या आया। पहला ट्रेड हम लोगों को profit आया, यूरो कैनेडियन डॉलर में था ये, जी हाँ यूरो कैनेडियन डॉलर में था और मुझे यहाँ पे पहला ट्रेड जो है profit आया। अभी यहाँ पे हम लोग कोशिश करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पे हम लोगों को क्या सफलता मिल सकता है। चार्ट यहाँ पे डाउनवर्ड ट्रेंडिंग है, चैनल बहुत बढ़िया यहाँ पे हम लोगों ने ड्रॉ किया है। अभी वेट करेंगे टच पॉइंट का, जितना क्लोज हम लोग ओपन कर सकते हैं हमारे जो ट्रेंड लाइन से, उससे उतना बेटर हम लोगों का ट्रेड चल सकता है। अभी जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी सिखाया था कि हम लोगों को चैनल को देखना भी है कि पांच मिनट बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, दस मिनट बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, ये भी हम लोगों को देखना है। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे चार्ट जो है एक डाउनवर्ड ट्रेंड है, ठीक है, एक डाउनवर्ड ट्रेंड है, लेकिन यहाँ पे मेरे हिसाब से हम लोग ट्रेड ओपन नहीं करेंगे, थोड़ा देर वेट करेंगे, यहाँ पे थोड़ा देर वेट करेंगे, क्योंकि अगर पाँच मिनट या दस मिनट के हिसाब से हम लोग अगर कंपेयर करें तो हम लोग को यही दिख रहा है कि चार्ट जो है ऑलरेडी टच कर रहा है। पाँच मिनट का जो टाइम फ्रेम है उसमें हम लोगों का जो चैनल है उसको टच ऑलरेडी कर रहा है। तो हम लोग को यहाँ पे रुक जाना है थोड़ा देर, थोड़ा देर हम लोग को यहाँ पे वेट करना है। अभी देखते हैं, बारह सेकंड का टाइम बचा हुआ है। चार्ट यहाँ पे बुलिश हो रहा है, थोड़ा बहुत ट्रेंड में बदलाव। ये रहा, मैंने एक ट्रेड ओपन कर दिया, एक दो मिनट का, बहुत क्लोज नहीं है, बहुत क्लोज नहीं है हम लोग के ट्रेंड लाइन से, लेकिन ये ट्रेंड पकड़ना जरूरी था। और एक डाउन ट्रेड मैंने लिया है यहाँ पे, और एक डाउन ट्रेड मैंने लिया है। टोटल तीन ट्रेड्स मेरे चल रहे हैं वन हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर्स ईच। यहाँ पे ये भी देखना जरूरी है, ये भी देखना यहाँ पे जरूरी है कि क्या ये पोजीशन, ये जो लेवल पे हम लोगों ने ट्रेड लिया, क्या ये लेवल हम लोगों को ट्रेंड चेंज का तो इशारा नहीं कर रहा था, ये भी हम लोगों को देखना है दोस्तों। और यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं इस तीन पॉइंट पे मैंने ट्रेड लिया एकदम एग्जैक्ट पॉइंट पे, और चार्ट यहाँ पे पुल बैक कर रहा है, फिर से Trend में आ रहा है, पुल बैक कर रहा है, फिर से डाउनवर्ड Trend में आ रहा है। दस मिनट के हिसाब से देखेंगे, जहाँ पे एक एक कैंडल स्टिक दस मिनट का टाइम दिखाएगा, फिर भी हम लोग मार्केट पे हैं, फिर भी हम लोग Trade पे हैं। Now let's wait and watch, देखते हैं टाइम क्या बचा हुआ है यहाँ पे। एक मिनट चार second, fifty three seconds, one minute seven seconds. ठीक है, अभी वेट करते हैं। ऊपर का जो दो Trade है उसमें मुझे परेशानी नहीं है, लेकिन जो Trade मैं बहुत क्लोज ओपन नहीं किया था, जो मतलब थोड़ा गैप लेके मैंने ओपन किया था, वहां पे मुझे थोड़ा बहुत अभी के टाइम में प्रॉब्लम नजर आ रहा है। वेट करेंगे और कोई Trade यहाँ पे ओपन नहीं करेंगे, पूरा वेट करते हैं, देखते हैं क्या हुआ। ये रहा Trend चैनल यूज करके हम लोगों ने resistance लेवल पे Trade यहाँ पे ओपन किया है। resistance बोल सकते हो या resistance के थोड़ा सा ऊपर जब चार्ट करेक्ट हो रहा था तब हम लोगों ने ओपन किया। चार्ट को ब्रीदिंग टाइम मिला ज्यादा। प्राइस जो है उसका पहले ही एक लेवल था, आप लोगों को दिख रहा है one point seven zero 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 का लेवल, वो लेवल भी हम लोगों ने टच होते ही यहाँ पे Trade ओपन किया। ये देखना पड़ेगा, यहाँ पे लॉस हुआ मुझे चार सेकेंड और दिस इज फिनोमिनल। <laughs> ठीक है, ठीक है, दो ट्रेड्स हम लोग को यहाँ पे लॉस हुए, दो ट्रेड्स हम लोग को यहाँ पे लॉस हुए। वेट करते हैं, रिवर्स Trend का कुछ संकेत मुझे ऐसा दिख नहीं रहा है, थोड़ा वेट करेंगे। ये कैंडल स्टिक को एक्सपायर होने देते हैं, कैंडल स्टिक एक्सपायर हो जाएगा, उसके बाद हम लोग अपना जो रामबाण है उसको छोड़ेंगे, देखेंगे क्या होता है। यहाँ पे Trend जो है, Trend दूसरी तरफ जा रहा है और यहाँ पे मैं एक काम करूंगा, ये सिर्फ मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर से बता रहा हूँ। ये रहा, मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन भी यहाँ पे ले लिया। क्या हो रहा है यहाँ पे, हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे ले लिए और अभी सिर्फ वेट करना है हम लोगों को, वेट करना है क्लोज पोजीशन का। ये रहा, मैंने Trade ओपन किया $250 का, <clears throat> $250 का मैंने Trade ओपन किया है अपवर्ड डायरेक्शन। चार्ट यहाँ पे चेंज हो रहा है, लेवल ब्रेक ऑलरेडी हो चुका है, आप लोगों ने देख लिया है। एक मिनट का यहाँ पे मैं टाइम फ्रेम लिया है। Now let's wait and watch, देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। 17 डॉलर का यहाँ पे हम लोगों को 1750 का यहाँ पे सेल प्राइस है और 34 सेकेंड्स का टाइम बचा हुआ है। वेट करेंगे। 250 डॉलर्स हम लोगों को पहले 150, 150, 350 का लॉस है, ये भी आप लोग देखे हो।
एक सेकेंड का टाइम, फिर से मैं यहाँ पे वेट करूंगा, चार्ट को करेक्ट होने देते हैं। करेक्ट होने के बाद ही हम लोग कुछ स्टेप लेंगे यहाँ पे, ताकि हम लोग रिकवरी पूरे तरीके से कर सकें। चार्ट करेक्ट हो रहा है, 44 सेकेंड्स ये रहा हम लोगों का आ, ये Trade का profit जो मैंने ओपन किया था एक मिनट का। अभी थोड़ा देर वेट करेंगे, 33 सेकेंड्स का टाइम बचा हुआ है ये कैंडल स्टिक एक्सपायर होने में, और आप लोग देख रहे हो कि चार्ट अपवर्ड मूव कर रहा है। लेकिन यहाँ पे अभी भी हम लोग के पास मौका नहीं है कि हम लोग Trend लाइन ड्रॉ करें, लेकिन हम लोग काउंटर Trend जो चेंज हो रहा है Trend में उसको हम लोग जरूर पकड़ सकते हैं, उसको हम लोग जरूर पकड़ के Trade कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे Trade ओपन किया है और एक Trade ओपन किया है, दो ट्रेड्स मैंने यहाँ पे लिए। एक सेकंड का कैंडल स्टिक टाइम बचा हुआ है, एक एक मिनट का मैंने दो Trade लिया, $250 ईच। करेक्ट हुआ है चार्ट, थोड़ा आप लोग देखोगे तो चार्ट में करेक्शन थोड़ा बहुत है। अभी देखते हैं कि ये पंप उतना बड़ा पंप है या नहीं, क्योंकि होता है बहुत टाइम करेक्शन के बाद चार्ट उसी लेवल पे चलने लगता है, उसी दिशा पे चलने लगता है, तो ये हम लोगों को देखना है। और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं 34 सेकंड्स का टाइम बचा हुआ है, one point seven zero zero five four four nine four five पे हम लोग अभी हैं। ये रहा स्ट्राइक प्राइस, हम लोग Trade लेना शुरू किए थे इस लेवल से। तो आप लोग देख रहे हो कि मार्केट का जो प्राइस है, एसेट का जो प्राइस है यूरो न्यूजीलैंड डॉलर का, ये कैसे बढ़ रहा है। और एक चीज दोस्तों, Trade खत्म होते होते मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहता हूं, मेरा यूट्यूब जो मेंबर्स ओनली ग्रुप है, आप मेरा YouTube members only group join कर सकते हो with a flat rate of 1999 rupees. अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद है, अगर आप लोगों को मेरा वीडियोस पसंद है, if you feel this videos and my signal trading group is helping you to become a better trader, then please do support me. जब भी आपको ये लगे कि you don't want this, uh, subscription anymore, you can unsubscribe it manually. और एक चीज मैं बता देना चाहता हूं हर एक ट्रेडर को, हर एक बिगिनर को, हर एक प्रो, हर एक इंटरमीडिएट लेवल ट्रेडर को कि दोस्तों मेरा एक सिग्नल ग्रुप है जहां पे मैं फ्री सिग्नल्स देता हूं every Monday to Friday. The only thing you need to have is a trading account and some balance in your trading account. अगर आपके पास trading अकाउंट अभी भी नहीं है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कीजिए, पहला लिंक जो है उससे रजिस्टर कीजिए, डिपॉजिट कीजिए, या तो अगर आपको प्रैक्टिस करना है आप प्रैक्टिस कीजिए, सवाल पूछिए मुझसे। मेरा डायरेक्ट आईडी भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आखिरी लिंक दिया हुआ है। मेरा Sikho Trading ग्रुप जो है दूसरा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स का, ज्वाइन कीजिए, सीखिए, आराम से टाइम लीजिए, फिर आपको जब भी मन हो you can join my free signal trading group and trade along with me, copy my signals every Monday to Friday. तो मुझे आज्ञा दीजिए, ट्रेंड लाइन को लेके थोड़ा बहुत हम लोगों ने आज एक्सपेरिमेंट किया। कल फिर से मैं आप लोगों के लिए कुछ नया वीडियो लेके आऊंगा। देखते हैं नया वीडियो किस लॉजिक के ऊपर या किस trading स्ट्रेटेजी के ऊपर बेस्ड होता है। मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।